सो ट्रेडर्स, क्या आपको पता है सिंस 2005 मार्केट्स ने 4550 trading सेशंस किए हैं, जिसके अंदर 70% ऑफ द टाइम हम लोग साइडवेज रहते हैं एंड 30% ऑफ द टाइम हम लोग ट्रेंड करते हैं। अब साइडवेज की डेफिनेशन यहाँ पर है कि मार्केट 1% को ना ही ऊपर तोड़ रही ना ही नीचे तोड़ रही, वो 1% के अंदर है मार्केट्स, एंड जो मार्केट ब्रेकआउट दे रही है वो 1% के ऊपर है, ठीक है, एंड 1% के नीचे है। ऑलराइट, ट्रेंड कर रही है दोनों तरफ। मार्केट ने 5% से ज़्यादा बस 11 बार ट्रेंड किया है इस पूरे 17 साल के अंदर। ओके, तो अगर डेटा हमारे पास है और हमको पता है सारी चीज़ें, एक ऑप्शन बायर को और सेलर को अपनी स्ट्रेंथ पे कहाँ प्ले करना है और किस तरीके से देखना है अपने आप को, उस सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे इस VIDEO के अंदर। कुछ rules हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप उनको डिलीजेंटली फॉलो कर लो तो आपका option trading करियर बहुत नेक्स्ट लेवल चेंज हो सकता है। सो अगर आप एक सीरियस ट्रेडर हैं एंड अपनी trading इंप्रूव करना चाहते हैं तो VIDEO को ढंग से देखिएगा। So this video straight to the point, no bullshit. So now let's start the video. So traders, first step है कि हमको डेटा को समझना है, डेटा क्या कहता है, ठीक है। तो ये है हमारा निफ्टी का डेटा, क्लियर। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं ठीक है आपको ये क्लियर रहेगा। तो ये है 2004 से डेटा, ठीक है, 2004 से डेटा है। निफ्टी के फ्यूचर्स आए थे, अ, 2000 के अंदर, तो मैं वो नहीं लेके चल रहा हूँ because 2-3 साल 4 साल तो थोड़ा सा वॉल्यूम बनने में भी लगता है टाइम, ठीक है। तो मैंने थोड़ा सा 3-4 साल का बफर लेके 2004 से मैं लेके चला हूँ, 5 से भी ले सकते हैं, बट 4 और 5 एक बहुत अच्छा पीरियड है जहाँ से आप शुरुआत कर सकते हैं, ठीक है। तो टोटल डेज हो गए 4551, 1% के अंदर, मतलब 1% को ना ही ऊपर तोड़ा ना ही 1% को नीचे तोड़ा, ठीक है। तो इस ब्रैकेट के अंदर मार्केट रही है 3173 डेज, ठीक है, आउट ऑफ 4551, मतलब 69% ऑफ द टाइम्स, 70% ही रख लो आप, 70% ऑफ द टाइम मार्केट 1% की रेंज के अंदर रही है, क्लियर। अब 1% को ऊपर या 1% को नीचे मार्केट ने ब्रेक किया है 1378 टाइम्स, मतलब 30% ऑफ द टाइम ट्रेंड किया मार्केट ऊपर या नीचे, ठीक है। तो एक चीज़ तो क्लियर हो गई 2004 से लेके आज तक। तो आप लेके चलो कि, आ, 17-18 साल हम लोगों के पास जो डेटा है वो ये कहता है कि 70% of the time option sellers पैसा कमाएंगे और 30% of the time option buyers पैसा कमाएंगे एज पर डेटा, ठीक है। अब 1% से ज़्यादा और 2% से कम 493 डेज है, ठीक है। 2% से ज़्यादा मूव होगा और 3% से कम वो है 114, ठीक है। 3% से ज़्यादा एंड 4% से कम है 33 डेज, ऑल राइट। तो अब हाईएस्ट रेंज क्या रही है 1604। अब निफ्टी के 500 से ज़्यादा रेंज, मतलब, अ, आपका हाई एंड लो का जो रेंज है वो सबसे 500 पॉइंट से ज़्यादा रहा है 22 डेज ओनली, ठीक है, 22 डेज से ज़्यादा बार निफ्टी ने रेंज नहीं क्रॉस की है। क्लियर। अब ये तो है पुराना डेटा, अब उसमें काफ़ी चीज़ें आई हैं, वीकली ऑप्शंस आए हैं बाद में, तो चीज़ें चेंज हुई हैं। अब थोड़ा सा करंट डेटा देखते हैं। करंट डेटा है 2019 से पहले लेते हैं टिल मई 22, मतलब अभी ये 26 27 जो लास्ट डे था हमारा trading का, वहाँ तक। ठीक है, अब टोटल डेज हैं 840 सॉर्टेड, रेंज बाउंड है 649 डेज, मतलब 77% ऑफ द टाइम हम लोग रेंज बाउंड रहे हैं, तब से और इंक्रीज ही हुआ है। ठीक है, और 1% से ज़्यादा मूव हमने दिया है ओनली 22-23% ऑफ द टाइम्स। क्लियर, ये तो क्लियर हो गया कि अब रेंज बाउंड में ज़्यादा फ़ायदा है। अगर आपको एज ऑप्शन सेलर अगर आप पैसा कमाते हो तो रेंज बाउंड में आप ज़्यादा बेनिफिट करेंगे अगर आपका सिस्टम प्रॉपर है आपके पास। ठीक है, और आपको पता है आपको कब बेचना है कब नहीं बेचना। अब आते हैं थोड़ा सा रिसेंट पे आ जाते हैं, 22 का ले लेते हैं, मतलब 2022 का डेटा लेते हैं बस। सम, क्योंकि देखो क्या होता है, डेटा को आपको हमेशा चेक करते रहना चाहिए हर 5 से 7 महीने के अंदर कि क्या कोई चीज़ें चेंज हो रही है, कोई ट्रेंड चेंज हो रहा है, तो उस हिसाब से आपको अपनी जो भी स्ट्रैटेजीज हैं उनको मॉडिफाई करना है। ठीक है, रिस्क को रिड्यूस करना है, इंक्रीज करना है, जो आपको ठीक लगे। अब अगर आप देखेंगे फर्स्ट जैन से लेके ट्वेंटी सेवेंथ मई तक टोटल डेज है 96 और रेंज बाउंड डेज है 69, मतलब 72% of the time market range bound रही है और मोर देन 1% मार्केट भागे 29%, 28-29% ऑफ द टाइम मार्केट ने 1% तोड़ा ऊपर या नीचे। ठीक है, अब हाईएस्ट रेंज जो है ओपन एंड हाई की वो रही है, open and sorry high and low की वो रही है 601 पॉइंट्स। निफ्टी ने 500 पॉइंट्स के ऊपर मूव जो दिया है वो है 4 टाइम्स ओनली, और ये डेली का डेटा है, ये, ये स्विंग trading का डेटा नहीं है, डेली का डेटा है ये। ठीक है ना, तो मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, अगर आप सुबह 9:50 9:30 घुसते हो और 3:30 बजे से पहले निकल जाते हो तो आपको एडवांटेज है, स्विंग की मैं बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर। ठीक है, एंड निफ्टी की जो रेंज है 200 पॉइंट से ज़्यादा, 200 पॉइंट से ज़्यादा निफ्टी चली है 61 टाइम्स, कि 200 पॉइंट से ज़्यादा का उसने रेंज बनाया हो। ठीक है, तो आप इतना लेके चलो कि अगर आप 400 पॉइंट से ऊपर, ऊपर कॉल बेच रहे हो और नीचे पुट बेच रहे हो तो स्टैटिस्टिकली जो भी डेटा कहता है आपके पास एक एडवांटेज है। इतना तो क्लियर हो गया, ठीक है ना। ये मैं बताने की कोशिश करूँ कि डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है when you are forming any strategy, कोई भी स्ट्रैटेजी हो वो। ठीक है, डेटा क्या कहता है, लोगों की मत सुनो, अपना डेटा निकालो, एक्सेल पे बना रहा हूँ यार, सिंपल सा है, आप जाके खुद बना सकते हो। मैंने आपको बता दिया कैसे कैसे क्या करते हैं, अब आप बाकी खुद बनाना। ठीक है, कुछ शेयर नहीं करने वाला मैं, स्पून फीड नहीं करूँगा। ठीक है, अब अगर आप बैंक निफ्टी देखेंगे बैंक निफ्टी में छोटा सा जिस दे देता हूँ मैं आपको। बैंक निफ्टी जो रेंज बाउंड है, अब एक्चुअली बैंक निफ्टी 2005 में आई है, तो 2005 से थोड़ा जो डेटा है ना, इसका अगर कायदे से हम देखें, इसका डेटा में चेंज काफ़ी आया होगा जब बैंक निफ्टी के वीकली ऑप्शंस आए थे, उस टाइम से डेटा में बहुत चेंज आया होगा, ठीक है। तो अगर मैं ये लेके चलूँ 2014, अगर मैं लेके चलता हूँ एक सेकेंड, 2014, 2014 is your 2119, ठीक है। तो अगर मैं कुछ डेटा चेंज कर दूँ यहाँ पर, ओके, और यहाँ चेंज कर देता हूँ, कुछ डेटा समझने के लिए चेक कर लेते हैं एक बार कि क्या गेम चल रही है हमारी। टू वन वन नाइन ले लेते हैं, ठीक है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर डेटा ऐसा है कि रेंज बाउंड बैंक निफ्टी थोड़ा कम रहती है एंड बैंक निफ्टी या तो नीचे या ऊपर ज़्यादा प्ले करती है। तो अगर आपको रेंज बाउंड खेलना है तो आप निफ्टी में प्ले करिए ज़्यादा, बैंक निफ्टी स्टैटिस्टिकली ये कहती है, ठीक है। बाकी आप और इसमें खुद एनालिसिस करेंगे तो आपको समझ में आएगा, जैसे मैंने यहाँ पर किया है, ठीक है ना। आप खुद कर सकते हैं, ऐसे एनालिसिस निकाल सकते हैं, वीडियो को पॉज कर करके देखना, आपको समझ में आएगा, ठीक है। क्लियर है, बहुत ईजी है, काउंट if के फंक्शन लगते हैं, आप जाके देखिएगा, आपको सब समझ में आ जाएगा, ओके। तो ये हो गया डेटा का हिसाब। अब मैं कुछ आपको रूल समझाऊंगा जिससे आपको अपनी option trading बेटर करनी है, ओके। सो उस पार्ट पे चलते हैं। सिस्टमैटिक trading अगर आप मास्टर कर लें कि सिस्टमैटिक trading हमें कैसे करनी है, तो आपकी trading मल्टीफोल्ड इंक्रीज हो सकती है। बट सिस्टमैटिक trading का हिसाब समझना होगा। सिस्टमैटिक trading क्या होती है? जब आपके कुछ रूल्स आपके सामने होते हैं। सिस्टमैटिक trading का मतलब प्राइस एक्शन नहीं है, ठीक है। सिस्टम trading का मतलब प्राइस एक्शन नहीं है। प्राइस एक्शन एक अलग चीज़ है, लोग उसमें मतलब ही नहीं समझ पाए आज तक। लोगों को लगता है इंडिकेटर यूज़ कर रहे हो तो गलत है, ठीक है। मेरा आपसे सीधा सवाल ये है कि आप अगर इंडिकेटर यूज़ नहीं करेंगे तो आप कैसे पता लगाएंगे कि पंद्रह साल या दस साल में ऑप्शंस ने कैसा परफॉर्म किया है, ठीक है ना। ब्रेकआउट कितनी बार दिया है, कितनी बार नहीं दिया है, क्या है क्या नहीं है, आप नहीं पता लगा सकते। आप कैसे पता लगाओगे? आप अगर एक ओ आर बी का भी डेटा डालते हो पाइथन के अंदर या कहीं पर भी, आपको उतना एग्जैक्ट डेटा नहीं मिलेगा। आपको एक इंडिकेटर लगाना पड़ेगा, वीवैप हो या पिवट हो या कुछ भी हो, तो उससे आपको एक आ, आपके सामने एक चीज़ आ जाती है कि पिवट जब ब्रेक करती है तो मार्केट इतना मूव करती है, ये करती है। तो सिस्टम trading होना बहुत ज़रूरी है। मैं नहीं कह रहा हज़ार चीज़ें यूज़ करो, जो आपको समझ में आए वो आप यूज़ करो, अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हो ओनली, ठीक है। मैं ये स्टॉक्स के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ऑप्शंस के बारे में बात कर रहा हूँ। अगर आपको ऑप्शन बाइंग करनी है, ऑप्शन बाइंग स्पेशली अगर आपको करनी है तो आपको सिस्टम trading यूज़ करनी पड़ेगी। मैंने अभी तक आप लोगों को एक मेथड समझाया है, आर वन वाला और एस वन वाला, कि आर वन के ऊपर आप बाय करेंगे और एस वन के नीचे हम सेल करेंगे। ये तो क्लियर है। एक वीडियो और बनानी है, वो मैं बनाऊंगा, एग्जाम्पल्स भी लेके आऊँगा अभी थोड़े टाइम बाद, बट अभी यहाँ पर वो समझा देता हूँ मैं आपको। यहाँ पर मैंने बोला आर वन के ऊपर बाइंग करनी है। अब एक ट्रेड और बनता है कि अगर आर वन के ऊपर गया और मार्केट वहाँ से फेल हो गई तो आप सेल करेंगे, ठीक है ना। टारगेट क्या होगा, एस वन, या अगर आपको बीच में पिवट डालना है तो पिवट डाल लो, टारगेट को पिवट रख लो, क्योंकि पिवट जनरली इसका और इसका फिफ्टी परसेंट होगा, बीच में आता है ना, तो आप एक टारगेट वहाँ रख सकते हैं, ओके। और एस वन का एक क्या हो सकता है कि मार्केट नीचे जा रही है बट ऊपर ट्रेड होना शुरू हो जाए, ठीक है, और आपका ट्रिगर आ गया। ट्रिगर मैंने आपको क्या बताया था, एक बड़ी कैंडल आ गई है। अगर वो बड़ी कैंडल आई है तो आप क्या करेंगे, आप बाइंग करेंगे, टारगेट क्या रखेंगे, पिवट या फिर आर वन। तो इसको हम क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रा trading, ठीक है। मार्केट ऊपर जा रही है बट ऊपर जाने में फेल हो गई, रिजेक्शन नीचे की तरफ हो रहा है, तो आप क्या करेंगे, you will short, सीधी सी बात है, मतलब आप पुट बाय करोगे या जो भी है, ओके। तो ये एक चीज़ होती है, इसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो आएगी बाद में, डोंट वरी। बट अभी मैं आपको हिसाब समझा रहा हूँ कि सिस्टमैटिक trading जब तक आप नहीं करेंगे आपकी ऑप्शन बाइंग या ऑप्शन, स्पेशली ऑप्शन बाइंग आपकी इंप्रूव नहीं होगी। क्लियर है? तो ये हो गया। अब आप इसके अंदर आप आर एस आई डाल लो या फिर आप वी वैप डाल लो, पिवट डाल लो, जैसे आपको उसको मॉडिफाई करना है अपने हिसाब से, मेरे से मत पूछो, अपने हिसाब से मॉडिफाई करो अगर आपको लगता है तो। मैं नहीं, मैं, मैं यूज़ नहीं करता हूँ तो मैं आप उसके बारे में आपको कुछ नहीं बोल सकता हूँ, ठीक है। अभी धीरे धीरे मैं आप लोगों के लिए सिस्टमेटिक मॉडल्स लेके आऊँगा, ठीक है, जो छोटे छोटे मॉडल्स होते हैं मैं धीरे धीरे लेके आऊँगा। अगर वीडियोस पे ज़्यादा अच्छा वो आता है, रिस्पॉन्स आता है, डेफिनेटली ब्रिंग देम, ठीक है। अगर मुझे लग रहा है लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, लोगों को अच्छा लग रहा है ऐसी वीडियोस, तो आई विल ब्रिंग देम, ठीक है। मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो। तो ये हो गया, ठीक है। तो आ, सीधी बात है कि सिस्टम trading आपको करनी है, आप मुंह उठा के कहीं पर भी बाइंग सेलिंग मत करो यार, लेवल्स लगाओ। मैं रिकमेंड करूँगा पिवट्स एंड वी वैप, मैं ये दो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा रिकमेंड करूँगा, ये आप लगाइए, ठीक है ना, तो आपके लिए एसेंशियल रहेगा। क्लियर? तो ये हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या आता है? नेक्स्ट स्टेप आता है कि ऑप्शन बायर को, सेलर की बात भी करेंगे अभी मैं अभी अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो एक एक करके आपको बता रहा हूँ। ऑप्शन बायर को ओनली इन द मनी में ट्रेड करना है। आप अगर सोचेंगे कि आप out of the money trade कर लेंगे या फिर आप कुछ और ट्रेड कर लेंगे क्योंकि सस्ता पड़ रहा है ना, हम कमा लेंगे कर लेंगे, आपको जो करना है कर लो भाई। थीटा आपके जब तक, सॉरी, थीटा आपके जब तक अगेंस्ट रहेगा, मतलब टाइम वैल्यू जब तक आपके अगेंस्ट रहेगी आप नहीं कमा सकते, जो उखाड़ना है उखाड़ लो, ठीक है ना। तो इसलिए इन द मनी में ट्रेड करो। ये ज़ीरो टू हीरो के जो नाटक चल रहे हैं आजकल ऑन, uh, uh, आपका यूट्यूब, ठीक है, क्योंकि रिटेल देखो, रिटेल क्या चाहता है, रिटेल चाहता है कि यार कम से कम इन्वेस्टमेंट में ना मोटा पैसा कमा के कोई दे दे। किसने कमा दिया तो वो बंदा उसके लिए भगवान बन जाता है, उसकी तारीफों को पुल बांध देता है, नुकसान हो जाए तो उसकी बदनामी करने में वो लग जाता है। तो वो कभी ये नहीं देखता कि रियलिटी क्या है। ऑप जब भी कोई शेयर बाजार में आता है वो रियलिटी ऑफ करके आता है अपनी, वो यहाँ पर पैसे को डबल ट्रिपल करने आता है, ठीक है। एफडी की बातें नहीं हो रही यहाँ पर। ज़ीरोधा के जो फाउंडर हैं उन्होंने भी ये चीज़ बोली थी कि काफ़ी सारे ट्रेडर्स कंसिस्टेंट एफडी के रिटर्न तक नहीं निकाल पाते हैं। तो आप समझ सकते हैं, क्योंकि हमारी उम्मीद बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो उसका रीज़न है ये। क्लियर? तो आपको इन द मनी ही ट्रेड करना है, इन द मनी ही ट्रेड करना है आपको, ठीक है। और आपका एम क्या होना चाहिए इन द मनी के अंदर, जहां पर आप वन इस टू टू या वन इस टू थ्री आप कमा रहे हैं वहां पर आप एग्जिट कर लीजिए। ऑप्शंस को अगर आप होल्ड करके रखोगे ना बहुत ज़्यादा, आप ये सोचोगे कि यार मैंने ना इन द मनी ऑप्शन लिया लेट्स से 300 का, ठीक है, अभी ये चले गया है 450, यार इसको ना मैं 700 जाने देता हूँ तब निकालूंगा। आप अगर अपने दिमाग में वो लालच भरते रहोगे ना तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। या तो आप अपने स्टॉप को 350 पे ले आओ, आपको इन द मनी स्विफ्ट तरीके से निकलना है, आपको उसमें बैठना नहीं है। अगर आप बैठोगे ना, आप अगर उसमें रिश्तेदारी दिमाओगे आप इस, इस स्टॉक्स के साथ, तो आपको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है। वो प्लीज़ मत करिएगा। टू द पॉइंट फटाफट निकलो। मैं स्कैल्प नहीं कह रहा हूँ, स्कैल्प का मतलब होता है एक एक दो दो मिनट में निकला, वो नहीं कह रहा हूँ मैं। मैं कह रहा हूँ हाफ एन आवर, एक घंटा, डेढ़ घंटा, डिपेंडिंग अपॉन आप किस टाइम पे घुस रहे हो। अगर आप मार्केट्स के अंदर लेट्स से बारह, साढ़े बारह के अराउंड घुस रहे हो, जिस टाइम पे ट्रेंड्स जनरली शुरू होते हैं और वो आपके अच्छे ट्रेंड्स होते हैं, अगर उस टाइम पे अगर मार्केट्स कुछ कर रही है ऐसा, तब आपको ध्यान देना है। एंड अगर एक डेढ़ बजे तक या दो बजे तक आप on an average one is to one या वन इस टू टू निकाल रहे हो तो निकल जाओ, या फिर स्टॉप ऊपर मूव कर दो, रिस्क फ्री हो जाओ, बस सीधी सी बात है। मैं निकलने की बात नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा रिस्क फ्री हो जाओ। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस अपनी प्राइस पे लेके आ जाओ कि साला किसी के बस की ना हो तो मैं अब नुकसान दे के दिखाए, मार्केट्स की भी बस की ना हो, ठीक है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। Alright, in the money, again repeating, in the money, ठीक है ना। एंड आपको one is to one, one is to two या max one is to three पे ध्यान देना है, ठीक है। एंड कोशिश ये होगी कि दो बजे या डेढ़ बजे तक आप इन सबसे निकल जाओ। अगर आपको पैसा कमा के दे रही है, at least one is to one अगर हो रहा है तो स्टॉप ऊपर मूव कर दो, रिस्क नहीं लेना, सेफ खेलना है, ठीक है, और डिफेंस करना है सबसे पहले। ओके, सॉर्टेड। तो दो पॉइंट्स क्लियर हो गए, SYSTEMATIC OPTION TRADING कैसे करनी है एंड ऑप्शन बाइंग में क्या खरीदना है, क्लियर है, ठीक है। अब हम बात करते हैं ऑप्शन बाइंग या ऑप्शन सेलर, कोई भी अगर आपको टाइमिंग अपनी समझनी है ना, तो मैंने आपको क्या अभी अग-, अगर अभी तक आपने वो OPTION CHAIN और OPEN INTEREST वाली आपने अब तक VIDEO नहीं देखी, आप जाके देखिए। उसमें मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में बात की है जिसको हम बोलते हैं UNWINDING plus addition, ठीक है। अब देखो शेयर बाजार में कैसे चलता है हिसाब। शेयर बाजार में ना ट्रैप्स चलते हैं, ठीक है ना। हम लोग चूहे हैं, ठीक है, एंड जो इंस्टीट्यूशनल ट्रेडर्स है ना वो कौन है, वो शिकारी हैं, ठीक है। तो वो बेसिकली चूहे बेवकूफ़ होते हैं ना, खाना देख के घुस जाते हैं वहाँ पर। तो हमारा भी यही सीन होता है, हमें लगता है कि ऑप्शन भाग जाएगा ऊपर, तो हम लोग घुस जाते हैं उसके अंदर। क्लियर है? तो आपको क्या देखना है, आपको ट्रैप्स को समझना है, ट्रैप्स को पढ़ना है। जैसे कि मैंने अभी आपको क्या बताया था, R one and S one breakout trade जो होते हैं, मैंने आपको क्या बोला था कि market only thirty percent of the time breakout करती है, ठीक है। नीचे भी thirty percent of the time, half the time market range के अंदर रहती है। मतलब यहां पर ब्रेकआउट दिया, रिजेक्ट हुई और वापस नीचे, ठीक है। तो अगर आप एक कॉन्ट्रा ट्रेड अपनी अपना मास्टर कर लो, अब ये मास्टर आप कैसे करोगे कि जब मार्केट टूट रही है, let's say ये लेवल है आपका एटीन थाउजेंड, ठीक है, मार्केट यहाँ टूट रही है और एटीन थाउजेंड की पुट के अंदर क्या हो रही है, UNWINDING. अब UNWINDING का मतलब क्या होता है, UNWINDING का मतलब है कि पोजीशंस लोग छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं, ठीक है ना। पुट राइटर्स जो है ना वो भाग रहे हैं वहां से। क्यों? क्योंकि उनको लग रहा है कि यार ये पोजीशन टिक नहीं पाएगी, मार्केट ना ऊपर जा नहीं पा रही है, इसमें पंगे हो रहे हैं, तो एक काम करते हैं, इसको छोड़ के हम seventeen eight hundred, seventeen nine hundred या सेवनटीन फाइव हंड्रेड पे भाग जाते हैं, वहां पर बेस बनाते हैं, ठीक है। ये बहुत ऊपर आ गई है मार्केट उनके हिसाब से। एंड एडिशन कहाँ हो रहे हैं, एटीन थाउजेंड की कॉल के अंदर, ठीक है ना। मतलब राइटर्स जो कॉल राइटर्स हैं, ऑप्शन सेलर्स हैं, जो एज बनाते हैं, जिनको पता है कि मार्केट रेंज बाउंड रहती है, वो यहां पर अपनी पोजीशन बनाते जाएंगे, बनाते जाएंगे, बनाते जाएंगे, ठीक है। और वो क्या करेंगे, वो चाहते हैं मार्केट रेंज बाउंड रहे, उनकी एज बरकरार रहे, तो वो क्या करेंगे, वो मार्केट को उसमें रखता है। तो आपको ध्यान देना है UNWINDING एंड एडिशन, ठीक है ना। जो भी, जो भी आप ऑप्शन लोगे, फॉर एग्जाम्पल मार्केट अगर यहां से गिर रही है तो आप क्या लोगे, एक ऑप्शन बायर क्या लेगा, ऑप्शन बायर लेगा पुट, ठीक है। तो पुट के अंदर, पुट बायर के लिए पुट के अंदर ओपन इंटरेस्ट जो होता है ना वो डिक्रीज होना चाहिए, और एडिशन कहाँ होना चाहिए, कॉल के अंदर, वो भी एटीन थाउजेंड की। ये दीवार है भैया, ये दीवार है। मैंने आपको समझाया है कि अगर मार्केट ऊपर जाएगी तो ओपन इंटरेस्ट टूटना चाहिए, और अगर मार्केट नीचे गिरेगी तो ओपन इंटरेस्ट बढ़ना चाहिए। सीधी सी बात ये है, क्लियर है ना? बस बात खत्म। अगर मार्केट टूटेगी तो क्या टूटेगी, कॉल टूटेगी और ओपन इंटरेस्ट बढ़ेगा, क्लियर। मार्केट अगर टूटेगी तो पुट की प्राइस ऊपर जाएगी, है ना, एंड ओपन इंटरेस्ट ऊपर जाएगा, क्लियर है, सीधी सी बात है। बस ये कॉन्सेप्ट है आपका। तो unwinding and addition is the most important thing for an option buyer as well as an option seller. ये ध्यान रखिएगा, वीडियो को दोबारा देखिएगा। UNWINDING का मतलब होता है अपनी पोजीशंस को एग्जिट करना। तो अगर आपने ये समझ लिया कि कौन डर के भाग रहा है, तो मज़ा आ जाएगा। बट हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखना, ये जो ऑप्शन डेटा होता है ये डिलेड होता है, इवन फ्रॉम एनएसई पॉइंट ये डिलेड डेटा होता है, प्राइस को रिप्लेस नहीं कर सकता ये। अगर आर वन के नीचे फॉर एग्जांपल आप आर वन के नीचे शॉर्ट ले रहे हो, आपने मान लो दो लॉट शॉर्ट लिया और आपने देखा कि UNWINDING भी हो रही है, लोग छोड़ छोड़ के भी भाग रहे हैं, तो आपको थोड़ी कॉन्फर्मेशन मिल जाएगी, यार मैं दो लॉट और ले लेता हूँ, मैं दो लॉट और ले लेता हूँ, कोई टेंशन नहीं है, पुट के मैं दो लॉट और बाय कर लेता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, या कॉल मैं दो लॉट और शॉर्ट कर देता हूँ, ठीक है ना। तो वो आपको कंफर्मेशन देती है, एंट्री नहीं देगी, एंट्री प्राइस एक्शन नहीं देगी आपको। और ये जो आर वन और एस वन है ना, ये बेसिकली एक आपके पॉइंट्स हैं, फोकस पॉइंट्स हैं, जहां पर आपको समझ में आएगा। देखो आर वन का मतलब क्या है कि मार्केट ट्रेंड करनी चाहिए, एस वन का मतलब क्या है, मार्केट नीचे ट्रेंड करनी चाहिए। अगर वो चीज़ फेल हो रही है तो आप क्या करोगे, आप रेंज में खेलोगे। और डेटा क्या कहती है, seventy percent of the time markets range में रहती है। क्लियर? तो this is what you have to follow. Okay, I hope this is clear. So now let's come to our next point. मैंने यार पॉइंटर्स बना रखे हैं तो मैं थोड़ा देख देख के आपको ढंग से समझा रहा हूँ कि टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है ना। अब सबसे पहले अगर आपको अपनी trading अच्छी करनी है और नेक्स्ट लेवल लेके जाना है तो आपको हेजिंग सीखनी पड़ेगी, ठीक है। ऑप्शन बायर के लिए इतनी ज़रूरत नहीं है, मैं आपको सीधी बात बोलूँ, ठीक है, क्योंकि उसका रिस्क लो रहता है। अगर उसको करनी है कर ले, बट फिर देन ऑप्शन बायर के पास मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि पैसे कम है तो ऑप्शन बायर ना करे, ठीक है। ऑप्शन सेलर के लिए मेन पॉइंट है। अब ऑप्शन सेलर, ठीक है, हमने क्या बोला, एडवांटेज है ऑप्शन, ऑप्शन सेलर्स को, ठीक है ना। Seventy percent of the time market range bound रहती है, एक ब्रैकेट में रहती है, क्लियर है। अब अगर फॉर एग्जाम्पल ये ब्रैकेट है एटीन थाउजेंड का और ये ब्रैकेट है लेट्स से सेवनटीन थ्री हंड्रेड का, ठीक है, ये सेवन हंड्रेड पॉइंट्स का ब्रैकेट है मार्केट के अंदर। और मैंने आपको क्या बोला कि Nifty on an average six hundred points move करती है, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि यार आ, मैं ना बस अट्ठारह हज़ार की अगर मैं कॉल बेच दूँ, बट यार अगर मार्केट ज़्यादा नहीं गई, ऊपर गई तो यार मेरा तो कट जाएगा, मैं क्या करूँ? तो आप क्या करोगे, आप नीचे सेवनटीन फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड जो भी आपको ठीक लगता है, मान लो मार्केट यहाँ पर है, मार्केट है लेट्स से सेवनटीन एट हंड्रेड पे या सेवन हंड्रेड पे मार्केट, ठीक है। अब आपको लगता है कि मार्केट ऊपर नहीं जा सकती क्योंकि एटीन थाउजेंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, एटीन थाउजेंड पे बहुत कॉल एडिशंस हो रहे हैं, ठीक है, और UNWINDING भी हो रही है पुट्स के अंदर, तो उसका मतलब ये है कि ये लेवल क्रॉस नहीं होगा यार आराम से, ठीक है, और OPEN INTEREST सबसे ज़्यादा है यहाँ पर, क्लियर है। तो आप क्या करोगे, आपने कॉल शॉर्ट कर दी, ये ऑप्शन सेलर्स की बात हो रही है, और यहाँ पर आपने क्या किया, आपने एक पुट शॉर्ट कर दी, ठीक है, depending upon price, price almost similar रहे तो ज़्यादा बेटर रहता है, जिससे थोड़ा हमें प्रीमियम मिल जाए तो थोड़ा ठीक रहता है, ठीक है ना। अब मैं यहाँ पर मैं आपको स्ट्रैटेजीज नहीं बता रहा हूँ, उसकी क्लास बाद में आएगी, बस मैं आपको एक आइडिया बता रहा हूँ कि हेज क्यों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक तरीका और है कि मार्केट मान लो नीचे जा रही थी, अब मार्केट यहाँ से ऊपर आने लग गई, ठीक है। अब ऑप्शन सेलर यहाँ पर क्या करेगा, यहाँ पर ऑप्शन सेलर सेवनटीन थ्री हंड्रेड की पुट सेल करेगा, बट उसके दिमाग में क्या है यार, अगर ये वापस नीचे आके मेरे को ट्रैप करनी हो तो मैं क्या करूँगा, अगर मैं अभी नेकेड लेके जाऊँगा तो मेरा रिस्क है पर पॉइंट सिक्सटी का, ठीक है ना, और अगर मैं इसको फिफ्टी से करता हूँ तो थ्री थाउजेंड का पर लॉट का मेरा रिस्क है। अब मैं क्या करूँ, मुझे इसको कम करना है, तो आप क्या करोगे, सेवनटीन वन हंड्रेड की पुट खरीद लोगे। अब आप क्या हो गया, आपका हेज हो गया, ठीक है। तो अब मान लो थ्री थाउजेंड का आपका नुकसान होगा तो फिफ्टीन या सेवनटीन हंड्रेड आपका पुट कमा के दे जाएगी, तो आपका टोटल नुकसान अब थर्टीन हंड्रेड का रह गया या फोर्टीन हंड्रेड का रह गया। तो ऐसे करके आपने अपनी रिस्क को रिड्यूस कर लिया। तो ये बहुत ज़रूरी है। हेज आप करेंगे तो आप क्वांटिटी में बड़ा खेल सकते हैं, और एक बार बड़ी क्वांटिटी आपको समझ में आ गई तो धीरे धीरे आपके प्रॉफिट्स भी इंक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। तो work on hedging, hedging is important, ठीक है। देखें कॉल साइड पे तो क्या हो रहा है, चेंज इन ओ आई कितना है, ट्वेंटी टू थाउजेंड, मतलब इतने कॉन्ट्रैक्ट्स ऐड हुए हैं, क्लियर। और हम इसमें देखते हैं thirteen thousand six hundred seven contracts add हुए हैं, ठीक है। टोटल हुआ है नाइनटीन थाउजेंड है और थर्टीन थाउजेंड ऐड हुए हैं, मतलब अभी जाकर इसमें पोजीशंस बनाए जा रहे हैं पुट राइटर्स के थ्रू, ठीक है। तो उसका मतलब वो उनके दिमाग में कहीं ना कहीं है कि इसको अब हम बेस बनाएंगे और मार्केट को ऊपर लेके जाएंगे, बात खत्म, ठीक है। और यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर ट्वेंटी टू थाउजेंड एडिशंस हुए हैं, वो कह रहे हैं हम जाने नहीं देंगे, जाके दिखाओ, ठीक है। वो वाला टग ऑफ वॉर चल रहा है अभी। अब एक काम करते हैं, एक बार ना नीचे के देखते हैं, नीचे पे क्या UNWINDING हो रही है, कहीं से भी क्या हो रहा है ये समझते हैं। देखो फिफ्टीन एट हंड्रेड मैंने आपको बोला था, अगर आप यहाँ पर ओ आई देखेंगे राइट हैंड साइड पे तो सबसे ज़्यादा ओ आई है हमारा यहाँ पर eighty seven thousand four hundred three, ये है सिक्सटीन थाउजेंड पे, ठीक है। और अगर इधर मैं डेटा देखूँ, अ, मैंने आपको क्या बोला था, ये सिक्सटीन थाउजेंड, ये, ये, ये वाला लेवल जो है सिक्सटीन थाउजेंड से लेके फिफ्टीन एट हंड्रेड यहाँ पर एडिशंस हो रहे हैं। और अगर आप इसका वो देखेंगे पुट का वैल्यू अगर आप देखेंगे, लास्ट trading प्राइस क्या है पचास रुपये एंड, uh, इसकी है ट्वेंटी थ्री। तो अब ऑप्शन सेलर क्या करेगा, ऑप्शन सेलर ये फिफ्टी और ट्वेंटी थ्री इसके पास मिल गया है, इसको दिख रहा है वो एडिशंस हो रहे हैं, तो ये इसको बेच के जाएगा। ये एक इसकी स्टैटिस्टिकल एज हो गई है, जब तक प्राइस वापस यहाँ नहीं आती वो बैठा रहेगा इधर, क्योंकि यहाँ पर बेस बन रहा है और सेकेंड जून तक है, ठीक है। तो अब उसको पता है उसको क्या करना है, ऑलराइट। तो ये आपको चीज़ समझनी है, ये चीज़ आपको देखनी है जब आप trading कर रहे हैं, ठीक है। ऊपर अब जैसे यहाँ पर सिक्सटीन सेवन हंड्रेड देख लेते हैं, सिक्सटीन सेवन हंड्रेड पे ऊपर कहाँ पर हमारी सबसे ज़्यादा राइटिंग है, इधर आप देख लो, ओ आई आप देख लो, ओ आई सबसे हाईएस्ट है सिक्सटीन सिक्स हंड्रेड पे, उसके ऊपर है, उसके बाद सेवनटीन थाउजेंड। तो सेवनटीन थाउजेंड बड़ा मुश्किल होने वाला है मार्केट्स के लिए क्रॉस करना। तो बहुत लोग क्या करेंगे, सेवनटीन थाउजेंड की कॉल शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। बट ये जनरली ये चार चार छः छः रुपये की कॉल मैं एडवाइस नहीं करता हूँ, बिकॉज अगर एक मूव आ गया अच्छा तो ये छः छः रुपये की कॉल पचास पचास साठ साठ रुपए की हो जाती है, you will start incurring huge losses. तो कोशिश करिए कि बीस तीस रुपए की मिनिमम कॉल बेचें, ठीक है, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। कॉल पुट जो भी है वो मिनिमम आप बेचें अगर आप op-, एक ऑप्शन सेलर हैं, बिकॉज आप अपने, अ, पैसे से कुछ कमाने का भी वो रखें, ये चार छः रुपये आप नहीं कमा पाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं है उस चीज़ में। हेज भी करोगे तो उसकी भी कॉस्ट बनती है, क्लियर। तो ये हो गया हमारा लास्ट रूल, जिसके अंदर मैं बात कर रहा हूँ कि प्राइस के साथ आपको डेटा कंबाइन करना है एंड वाइंडिंग और इन सब चीज़ों का, and then you have to take the decision, clear, this is the thing. So एक बार मैं आपको एक जिस्ट दे देता हूँ कि, आ, मैंने आपको क्या-क्या अभी तक समझा दिया है। तो सबसे पहले SYSTEMATIC TRADING जो आपको करनी है, ठीक है, रॉ trading मत करिए, एक आधा इंडिकेटर लगा के ही करिए। जैसे कि ओपन इंटरेस्ट का अगर इंडिकेटर है आपके पास, ज़ीरोडा के अंदर आता है वो, वो आप लगा के करिए। उसमें एक ट्वेंटी मूविंग एवरेज लगा लीजिए इंडिकेटर के अंदर, आपको बड़ा आसान हो जाएगा उसके अंदर। थोड़ा सा हाथ पैर मारोगे सब कर लोगे अपने आप। इतना स्पून फीडिंग की आदत मत डालना कि सब कुछ मैं ही बता दूं, एक बार खुद करो आपको सब समझ में आएगा, ठीक है। उसके बाद हमने सीखा था इन द मनी के अंदर ही हमको trading करनी है। In the money option buyer की बात हो रही है, और option seller out of the money करे, वो कभी इन द मनी मत करो आप, और आप आउट ऑफ द मनी करो। मैंने आपको रेंज बता दी कि निफ्टी ऑन एन एवरेज 400-500 को क्रॉस नहीं करता, तो 400-500 पॉइंट की जो रेंज है ना वो बड़ी सेफ रेंज है। मैं नहीं बोलूँगा बिल्कुल सेफ है, एफडी रिटर्न सेफ है, ऑब्वियसली नॉट, रिस्क रहेगा बट रिस्क ड्रास्टिकली कम होगा, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद ओपन इंटरेस्ट को रीड करना समझो, ठीक है ना, ओआई को रीड करना है, UNWINDING और एडिशंस का ध्यान देना है। उसके बाद हमको ध्यान देना है हेज पे कि हमको हेज करनी है अपनी रिस्क। कोशिश करो हेज करो, स्पेशली फॉर ऑप्शन सेलर्स आपको हेज करनी है अपनी रिस्क, क्योंकि आपका जो रिस्क है वो अनलिमिटेड है, अनलाइक ऑप्शन बायर जिनका रिस्क बस ज़ीरो हो सकता है, इसके आगे उनको कोई नुकसान नहीं दे सकता, ठीक है। अब दूसरी चीज़ आती है, आपको अपना सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस इस पे पता होना चाहिए। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो है चार्ट पे पता होना चाहिए। डेटा को यूज़ मत करो, डेटा को बाद में यूज़ करो जब आपको चार्ट पे पता चल जाए। फिर वहां पर देखो कि डेटा उन लेवल्स पे क्या कह रहा है, और अगर वो अलाइन कर रहा है तो सुभान अल्लाह मज़ा आ जाएगा, ठीक है ना। अब, अब आपको एक चीज़ मैं समझाना चाहता हूँ कि एक जो रियलिटी है ना, आपको ये समझनी है, जो लास्ट क्लोजिंग पॉइंट्स मैं दे रहा हूँ यहाँ पर, कि एक बायर है और एक सेलर है। सेलर मतलब जो शॉर्ट करता है, ठीक है। ऑप्शंस की बात हो रही है यहाँ पर। बायर क्या है? बायर है वुल्फ। सेलर क्या है? सेलर है लायन, ठीक है, या टाइगर। अब एक चीज़, ये हमेशा सर उठा के चलता है। क्यों? क्योंकि डेटा के साथ है। डेटा ये कहता है कि 400-500 पॉइंट की तो मूवमेंट ही नहीं होती है, तो ये कभी भी नीचे नहीं देखता। शेर होता है ना, शेर कभी अपने पीछे नहीं देखता कि कोई पीछे से अटैक तो नहीं कर रहा, क्योंकि किसी में हिम्मत ही नहीं है उस पर अटैक करने की। एक हाथी है बट हाथी तो अटैक करता ही नहीं है जब तक उस पर कोई अटैक ना करे, ठीक है ना। तो जाहिर सी बात है, तो इसको पता है सामने से कुछ हो सकता है जो होगा। वुल्फ कभी सामने से अटैक करता नहीं है, ठीक है ना। तो आपको ध्यान रखना है कि आप एक वुल्फ हो, आप अगर आप बायर हो, आप एक भेड़िए हो, आपको अपॉर्चुनिटी सीज करनी है जब UNWINDING और एडिशंस होते हैं। आपको बेसिकली शेर के मुंह से निवाला छीनना है, ठीक है। ऑप्शन बायर तभी पैसा कमा सकता है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो अगर आप ये समझ गए तो आप पैसा कमा लोगे। ये देखो कौन फेल हो रहा है मार्केट्स में, and then things will start changing for you, ठीक है। ऑप्शन बाइंग सिंपल है, उसको ज़्यादा, आ, ये डेल्टा थीटा गामा इन सबसे ना वो मत करो, क्या बोलते हैं, आ, कंफ्यूज मत करो। फॉर स्टार्टर्स आप बस इस चीज़ पे ध्यान दो। इन द मनी ऑप्शंस में डेल्टा वेल्टा सब आपके साथ होता है, तो उसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल रखो स्ट्रैटेजीज पे। अगर आप ऐसा कुछ ढूंढ रहे हो कि वो रिस्क फ्री रहे, उसमें रिस्क ही ना हो बिल्कुल भी, बिल्कुल tension free zero risk strategy, ऐसा कुछ नहीं है मार्केट्स में। अगर ढूंढ रहे हो तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है, ठीक है। So I hope, uh, the video was, uh, useful for you. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, and do let me know कि वीडियो कैसी थी। एंड अगर अभी तक आपने, uh, complete stock market trader course नहीं किया है तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके देखिए। ऑप्शन trading पे भी वीडियोस हैं वहाँ पर, एंड, uh, आपको OPEN INTEREST उन सब के बारे में मैंने सब बता रखा है, आप जाके आराम से बैठ के फॉलो करिए, आपको अच्छा लगेगा। So I will see you in the next video. Thank you.